दोस्तों, इस प्रकार का कूलर मोटर अगर खराब हो गया है, कूलर मोटर कहिए या किट मोटर कहिए या 500 वाला पंखा कहिए या मोदी पंखा कहिए, कुछ इस प्रकार का पंखी लगता है जिसमें पांच पत्ती आपको देखने को मिलता है, जिससे इसको कम जगह पर हम इसको एडजस्ट करके चला लेते हैं। लेकिन जब ये खराब हो जाता है तो इसको सबसे पहले हम कैसे चेक करेंगे, इसमें किन किन बातों को हम ध्यान में रखेंगे और इसमें सबसे ज़्यादा क्या फॉल्ट आती है, सब कुछ इसमें हम चेक करके आज आपको लाइव बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हुए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इस प्रकार का पंखा आपके पास बनने के लिए आता है या खुद आपका पंखा आप बनाने जा रहे हैं, इसको सबसे पहले आप इसमें क्या चेक कीजिएगा। इसको चेक करने के लिए यहाँ पे देखिएगा कि ये डंडी जो लटकाने वाला था ये टूट चुकी हुई है और इसमें दो वायर एक तरफ निकला हुआ रहता है और दो वायर एक तरफ निकला हुआ रहता है। दो वायर एक तरफ जो निकला हुआ रहता है कैपेसिटर का रहता है और दो वायर एक तरफ निकला हुआ रहता है जो न्यूट्रल और फिर डायरेक्ट हम लोग लाइन में इसको जोड़कर चलाते हैं। तो इसको सबसे पहले इसमें आपको कंटिन्यूटी चेक करना है कि इसमें कंटिन्यूटी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो कंटिन्यूटी चेक करने के लिए आप मल्टीमीटर से भी इसको कंटिन्यूटी चेक कर सकते हो या सीरीज बोर्ड आपके पास है तो सबसे बढ़िया है। इस प्रकार का मोटर को बहुत आसानी से चेक कर लेते हैं। तो मेरे पास सीरीज बोर्ड है तो चलिए सीरीज बोर्ड से ही आपको पहले हम चेक करके दिखा देते हैं। अगर मल्टीमीटर से चेक करना हो तो उससे कैसे चेक करेंगे ये भी हम आपको बताने वाले हैं। तो सीरीज बोर्ड में आप पहले लाइन दे दीजिएगा और इसको चेक करने के लिए कुछ इस प्रकार का वायर ले लीजिएगा जो एक तरफ दो प्लग लगा हो और दूसरी तरफ ये वायर बिल्कुल खाली हो, ताकि इसको हम चेक करेंगे। तो इसको चेक करने के लिए इस बोर्ड में पहले इसको लगा दीजिएगा और इस वायर को बोर्ड में जब लगा दीजिएगा तो इसको कभी भी अपने हाथों से टच नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपको हाई वोल्टेज का शॉक भी लग सकता है। और इसको चेक करने के लिए देखिएगा कि इस मोटर से आपको दो वायर निकला हुआ मिलेगा, तो दोनों वायर पर एक एक वायर को इस तरह सटाकर आपको चेक करना है। जैसे चेक कीजिएगा यहाँ पे जो सौ वाट का बल्ब लगा हुआ है ये ग्लो होना चाहिए। तो जैसे यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं तो ये सौ वाट का बल्ब ग्लो हो रहा है और दूसरी तरफ वो जो वायर लगा हुआ है इसको भी सेम तरीका से हमको चेक करना है। तो इस तरह चेक करेंगे तो इसमें हमको कोई भी सौ वाट की बल्ब में रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, ये थोड़ा सा भी ग्लो नहीं कर रहा है, ताकि इसमें से एक वायर टूटकर बाहर निकल गया है। अब इस मोटर को हम खोलेंगे। खोलने से पहले इस प्लग को हम बाहर निकाल देंगे। तो इसको खोलने के लिए आपके पास एक स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, जो आठ नंबर का इस तरह टी वाला स्क्रू ड्राइवर आप खरीद लीजिएगा, जिससे बहुत आसानी से इस तरह का पंखा को आप खोल सकते हो। जब यहाँ पे चारों नट को जब खोल लीजिएगा तो इसको निकालने से पहले आपको एक बात को ध्यान रखिएगा, आप एक छोटा सा मार्कर ले लीजिएगा या कोई भी मार्कर लीजिएगा और इसमें इस तरह का आप निशान लगा दीजिएगा।
इसको निशान लगाने से क्या फायदा है हम आपको ये भी बताएंगे। जब इस तरह निशान लगा लीजिएगा तो इसको खोलिएगा तो ये चारों तरफ से नचता है, इधर से उधर। अगर इसको आप बना लीजिएगा तो बाद में जब कसिएगा ना तो ये जो लाइन का चिन्ह है आप इस सामने सामने लगाइएगा तो इस तरह बैठाने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर इधर से उधर हो जाता है तो इसके सामने अगर लाइनिंग कर दीजिएगा तो बहुत आसानी से बैठ जाएगा, जिससे ये जाम होने की डर नहीं रहता है। नहीं तो ये चिन्ह नहीं लगाइएगा तो बाद में आपको साइज मिलाने में प्रॉब्लम भी हो सकता है। तो इस तरह आप लाइन पहले लगा दीजिएगा तो बाद में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। अब ये छड़ी है जो, इस छड़ी को चार छड़ी जो दिया हुआ है, चारों छड़ी को आप पहले बाहर निकाल दीजिएगा, बाहर निकाल दीजिएगा। उसके बाद में इसको भी, इसमें पाइप जो लगाया हुआ रहता है सेफ्टी के लिए, पाइप भी बाहर निकाल दीजिएगा, ताकि पाइप निकालिएगा तभी ये ओपन होगा। अब इस तरह पकड़ कर आपको इसको ऊपर हल्का सा उठाना है और जो वायर है इसको अंदर की तरफ इस तरह ढकेल देना है। इसको ढकेलिएगा तो ये वायर नहीं टूटेगा और बहुत आसानी से ये बाहर भी खुल जा, कर निकल जाएगा। तो इस तरह हम इसको निकाल लिए। अब इसको साइड में रखते हैं ताकि अभी इसका कोई काम नहीं है। अब चलिए इसमें अब इस तरह खोल लिए। अब उससे पहले आपको इस तरह इस कॉइल को बाहर निकाल लेना है। कॉइल को बाहर निकालिएगा तो इस तरह आप इसको चेक कर लेना है हल्का सा, क्या करता कि इसमें कोई भी ढक नहीं होना चाहिए, ये हिल डोल नहीं करना चाहिए। इस तरह अपना चाहिएगा ऊपर नीचा कीजिएगा तो इसमें कोई भी ढक नहीं होना चाहिए। ढक का मतलब दोस्तों आप समझ रहे होंगे तो ठीक है। तो इस तरह आपको चेक कर लेना है। उसके बाद इस बैक वाला जो पैनल है इसको भी इस तरह लगाकर आपको इस तरह लगाकर चेक कर लेना है। इस तरह जब लगा लीजिएगा तो आपको इस तरह हिलाकर चेक कर लेना है। अगर ढक नहीं है तो इसका बूस भी अभी ठीक है, इसके अंदर कोई भी बैरिंग नहीं लगाया हुआ रहता है, बूस लगाया हुआ रहता है, यानी बूस भी ठीक है। और ये जो सापट है ये भी ठीक है, पूरी तरह ओके कंडीशन में, कहीं पर भी कटा हुआ नहीं है। तो इस तरह आपको पहले बूस और सापट को चेक कर लेना है, नहीं तो अधिकांश चलते चलते बूस और सापट घिसेट देता है, जिसके चलते इसमें ढक हो जाता है। तो ढक होने के चलते जब भी इसको लगाइएगा और पूरी तरह इसको अगर बनाकर ओके भी कर दीजिएगा तो बाद में ये सही से काम नहीं करता है, आवाज़ देता है या जाम हो जाता है। तो आपको पहले ये चेक कर लेना चाहिए। जब चेक कर लीजिएगा तो इस कॉइल जो टूटा हुआ है, इस कॉइल में से ये वायर जो टूटा हुआ है तो ये जोड़ना है। तो जोड़ने के लिए बहुत आसान तरीका है। अगर चाहे तो आप पूरी वायर को यहाँ से जोड़ सकते हो, या एक टूटा हुआ है तो जो वायर इसमें टूटा हुआ है उसको जोड़ लीजिएगा। तो इसमें से अगर वायर टूट कर बाहर निकल गया है, वायर का कंडीशन ठीक है तो वायर को, यही वायर को हम दोबारा भी जोड़ सकते हैं। अगर वायर का कंडीशन ठीक नहीं है, ये वायर अगर जल गया है तो आप इसके जगह पर दूसरा वायर लगा सकते हो। इसमें वायर लगाना बहुत आसान होता है। ये जो धागा से चारों तरफ बना हुआ है, अगर पूरी तरह वायर जल जाता है तो पहले इस धागा को आप काट कर बाहर निकाल लीजिएगा, खोलकर बाहर निकाल लीजिएगा और सेम तरीका से जिस तरह जोड़ा हुआ है सेम तरीका से इसको जोड़ दीजिएगा। दो वायर को एक तरफ निकालिएगा और दो वायर को आप एक तरफ निकाल दीजिएगा। इसमें एक वायर टूटा हुआ है तो एक वायर को हम बिना इस धागा को खोले हुए जोड़ देंगे। तो इसको बिना खोले हुए जोड़ने के लिए यहाँ पे देखिएगा अभी जो स्लिप लगा हुआ है, स्लिप का भी कंडीशन ठीक है, ये भी नहीं जला हुआ है। तो इसको हम बहुत आसानी से जोड़ लेंगे। तो यहाँ से इसको हम खींचेंगे, इसमें एक पतला सा स्लिप जो लगा हुआ है इसको जब हम खींचेंगे तो ये बाहर चलाएगा, देखिएगा। और इसमें आपको वायर एक देखने को मिल जाएगा। इसको खींच कर और ये वायर हम इस स्लिप के रास्ते से लगा देंगे ताकि ये बहुत आसानी से इसमें चलाएगी, ताकि ये इसमें जो धागा लेपटा हुआ रहता है कुछ ज़्यादा टाइट नहीं रहता है। तो देखिएगा इस तरह लग गया। अब इसमें से जो पतला वाला स्लिप है इस वायर से हम निकाल दिए। अब इसमें देखिएगा तो इसमें बहुत छोटा पड़ जाएगा, इसलिए इस स्लिप को हम थोड़ा सा बीच में से काट देंगे। इस स्लिप को इतना बड़ा हम कट कर दिए और इसमें जो क्वाइल है, क्वाइल लगा हुआ है, इस क्वाइल में हम इस स्लिप को फिर दोबारा लगा देंगे। तो इसमें हम दोबारा इस स्लिप को लगा दिए। अब चलिए थोड़ा हम नज़दीक से आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। इस स्लिप को लगा दिए तो इसमें से इतना बड़ा अभी वायर बच गया। अब इस वायर में देखिएगा तो जो पेंट चढ़ाया हुआ रहता है, इंसुलेशन चढ़ाया हुआ रहता है, इसको इंसुलेशन आप चाहे तो ब्लेड से ब्लेड से आप इस तरह इसको छील कर निकाल सकते हो, या इसको छीलने का बहुत आसान तरीका भी हम आपको बताएंगे। इंसुलेशन जलाने के लिए आप एक लाइटर ले लीजिएगा या माचिस ले लीजिएगा। इसको हल्का सा इसमें जैसे आप आ, आग दिखाइएगा तो ये बहुत आसानी से इसमें का पेंट जो रहता है, इंसुलेशन रहता है, ये छोड़ देता है। यहाँ पे देखिएगा ये पूरी तरह उजला हो गया, देखिएगा, और मेरे हाथ में यहाँ पे काला काला लग गया। तो इस तरह बहुत आसानी से इसको आप छोड़ा सकते हो। उसके बाद में इसको क्या करना है कि यहाँ से आप लपेट दीजिएगा। जब इस तरह इस कॉइल को यहाँ पे इस वायर में लपेट दीजिएगा तो इसको यहाँ से आहिस्ते से बैक खींच दीजिएगा, यानी पीछे तरफ इस तरह खींच दीजिएगा और इस स्लिप में पूरा वायर चला जाना चाहिए। तो इस तरह खींच दीजिएगा तो ये तो बराबर खिंचाता रहेगा इस तरह। तो ये वायर तो घिंचा जाएगा यहाँ से। तो इसको हम दोबारा किया धागा से इसको डबल यहाँ पे बांध देंगे दो जगह, ताकि जब भी वायर घिंचाए तो बाहर ये नहीं घिंचा पाए। तो इसके लिए धागा से नहीं, हम टाई बेल्ट से इसको बांध देंगे दो जगह पे। तो दो जगह पे जब हम इसको टाई बेल्ट से बांध देंगे तो इसमें मजबूती चलाएगा। तो इस तरह हम इसको बांध दिए। अब ये टाई बेल्ट का जो बड़ा बड़ा ये निकला हुआ है इसको भी आप कैंची से काट दीजिएगा, ताकि इसका अब कोई काम नहीं है। यहाँ से कट कर दिए। अब ये बनकर तैयार हो गया। अब अब इसमें कंटिन्यूटी आपको चेक करना है। तो कंटिन्यूटी चेक करने के लिए चलिए यहाँ पे हम कंटिन्यूटी आपको चेक करके दिखा देते हैं। तो हम इसको सीरीज बोर्ड से ही अभी चेक कर रहे हैं, इसको मल्टीमीटर से भी हम आपको चेक करके दिखाएंगे। तो यहाँ सीरीज बोर्ड में हम प्लग को लगा देंगे और यहाँ पे चेक भी हम कर लेंगे सीरीज बोर्ड में लाइन है कि नहीं है। उसके बाद में दोनों वायर पे जिस तरफ एक तरफ निकला हुआ है तो यहाँ पे देखिए कंटिन्यूटी मिल रहा है।
फिर ये जो ग्रीन वाला वायर है इसमें भी हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो एक तरफ वायर में सटाइएगा यानी ग्रीन वाला वायर में, तो देखिएगा हो सकता है आपके पास दूसरा कलर हो, एक तरफ सटाइएगा तो आपको हल्का सा सौ वाट की बल्ब ग्लो करेगा और दूसरी तरफ सटाइएगा तो उससे कुछ ज़्यादा ये सौ वाट का बल्ब ग्लो करेगा। तो इससे मालूम चलेगा जिसमें अगर ज़्यादा ग्लो कर रहा है तो ये मेन लाइन हो गया, इसमें हम डायरेक्ट 220 वोल्ट करंट इनपुट कराएंगे। और जिसमें आपको हल्का सा ग्लो करेगा यानी कुछ कम ग्लो करेगा तो ये कैपेसिटर का वायर इसमें जोड़ते हैं। उसके बाद में अगर मल्टीमीटर से हमको चेक करना हो तो कैसे चेक करेंगे, तो मल्टीमीटर से चेक करने के लिए मल्टीमीटर को यहाँ पे कंटिन्यूटी मोड पे हम सेलेक्ट करेंगे, जहाँ पे बजर मोड, और यहाँ पे हम मल्टीमीटर रख दे रहे हैं और एक तरफ जो पीला वायर निकला हुआ है उस पर हम दोनों प्रो को यहाँ पे सटाकर चेक करेंगे। तो यहाँ पे कंटिन्यूटी अगर मिल रहा है तो बिल्कुल ओके कंडीशन में, और कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है तो समझ लीजिए कि ये वायर में फॉल्ट है या कॉइल में फॉल्ट है, दोनों किसी एक में जरूर फॉल्ट होगा। तो यहाँ पे हमको कितना रीडिंग मिल रहा है, 142 रीडिंग मिल रहा है। और जब यहाँ पे ग्रीन वायर में हम सटाएंगे तो हमको कुछ ज़्यादा ही रीडिंग मिलना चाहिए। तो देखिएगा 323-22 के करीब रीडिंग मिल रहा है, यानी ज़्यादा जिसमें रीडिंग मिल रहा है इसमें हम कैपेसिटर का वायर जोड़ेंगे और जिसमें कुछ कम रीडिंग मिल रही है तो देखिएगा 142 रीडिंग मिल रही है, तो ये मेन वायर हो गया, यानी इसमें 220 वोल्ट का हम करंट इनपुट देंगे। तो इस तरह मल्टीमीटर से भी आप चेक कर सकते हो। अगर दोनों वायर में रीडिंग नहीं मिल रहा है तो यहाँ से पूरी धागा को आप खोलिएगा और इसमें आपको दो वायर इधर से मिलेगा और दो वायर इधर से मिलेगा, जो कॉइल से आपको निकला हुआ रहता है, एक रनिंग का और स्टार्टिंग का। तो आप रनिंग का वायर पे सटाकर पहले चेक कर लीजिए, अगर रीडिंग मिल रहा है तो ठीक है, नहीं तो कॉइल में कहीं ना कहीं फॉल्ट है। आगे के वीडियो में हम आपको विस्तार से भी समझा कर बताएंगे, इसमें उतना फॉल्ट नहीं था इसलिए आपका टाइम हम ज़्यादा लॉस्ट करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। तो इस तरह आप इसको चेक कर लिए। उसके बाद में आपको इसमें लगा देना है, जिस तरह पहले लगाया हुआ था सेम तरीका से इस तरह लगा देना है। उसके बाद में देखिएगा जो हम मार्कर से यहाँ चिन्हा लगाए थे तो एक चिन्हा यहाँ पे है और एक चिन्हा यहाँ पे है, तो इसके सामने सामने होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पे हम सामने सामने यहाँ पे कर दे रहे हैं, तो इस तरह कर दिए। उसके बाद में इसमें जो छड़ी दिया हुआ है इस छड़ी को हम बहुत आसानी से इसमें लगा लेंगे। तो इसमें चारों छड़ी को लगाकर यहाँ पे इसमें का नट लगाकर टाइट कर लीजिएगा, तो बहुत आसानी से टाइट हो जाएगा। ताकि यहाँ पे तो हम इसके सामने यहाँ पे जो निशान लगाए थे सामने सामने बैठा कर टाइट कर दिए तो हमको कोई भी यहाँ पे जाम होने की संभावना नहीं है। अब इस तरह तो ये पूरी तरह 100% फिट हो गया। तो इसमें दोनों वायर में दोनों कैपेसिटर की वायर को हम इसको बहुत आसानी से यहाँ से जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद में चलिए इस पे हम अब टेप लगा देते हैं, जो इलेक्ट्रिक टेप होता है, ताकि शॉक लगने की डर न रहे। इस प्रकार कैपेसिटर वाला वायर पे हमने टेप लगा दिया। अब चलिए इसको हम चलाकर देखेंगे। जहाँ पे 220 वोल्ट वाला यहाँ पे पीला वाला तार है, इसमें चलिए हम 220 वोल्ट करंट इनपुट देते हैं। उसके बाद में यहाँ पे देखिएगा कि ये पूरी फुल स्पीड में यहाँ पे चलने लगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।